मोबाइल है Redmi 10A Sport और ये 10A और 9a Sport दोनों लगभग सेम ही होता है। और इसकी FRP bypass किस तरह से करना है मैं आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो में। आप लोग कंप्लीट वीडियो देखिए और आसानी से आप इसको बाईपास कर सकते हैं। और उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो आप लोगों के पास पहुंचती रहे। और आप मैं अपने चैनल पे ऐसे ही हमेशा वीडियो अपलोड करता रहता हूं जो कि मोबाइल रिपेयरिंग से संबंधित वीडियो होती है। तो यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं हमारे मोबाइल में लगा हुआ है FRP लॉक, जो कि प्रोटेक्शन के लिए होता है, कंपनी प्रोटेक्शन के लिए देती है। और दूसरी बात यह है कि मोबाइल जो भी हो उसमें FRP लॉक बाईपास करना ही सबसे आसान तरीका होता है। सबसे आसान तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन सबसे सेफ तरीका होता है। तो यहाँ पे आप लोग देख चुके हैं ये FRP लॉक इसमें लगा हुआ है। तो यहाँ पे हम इसको किस तरह से बाईपास करने वाले हैं ये आप कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो आप लोग आसानी से इसको समझ जाएंगे और आसानी से आप इसको बाईपास भी कर लेंगे। तो यहाँ पे हम दिखा रहे हैं आपको किस तरह से बाईपास करना है और स्टेप बाई स्टेप आप इसको करते जाइए और आप आसानी से इसको बाईपास कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम वाईफाई कनेक्ट करते हैं। हालांकि ये वाईफाई जो है हमारा नहीं है, ये किसी और का है। तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ी होगी हमारा, क्योंकि हमारे मोबाइल का वाईफाई ऑन नहीं है। यहाँ पे मॉडल हम आपको दिखा देते हैं जो मॉडल इसमें लिखा हुआ है। और ये आप लोग देखते हैं ये रॉन्ग पासवर्ड बता रहा है क्योंकि ये हमारा वाईफाई नहीं है। तो यहाँ पे हम अपना वाईफाई ऑन ऑन करके और उसको कनेक्ट कर लेते हैं और उसको कनेक्ट करने के बाद आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आपको FRP को बाईपास करना है। तो यहाँ पे हम फिर से नेक्स्ट करते हैं और यहाँ पे अपना ओप्पो ए पंद्रह का कर लेते हैं FRP, वो सॉरी यहाँ पे वाईफाई हम कनेक्ट कर लेते हैं। और ये हम वाईफाई हमारा ये कनेक्ट हुआ, वाईफाई हमने कनेक्ट कर लिया। और वाईफाई कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम ऐड नेटवर्क पे करेंगे और यहाँ पे कुछ भी हम टाइप करेंगे, इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पे एरो के निशान पे हमें क्लिक करना है। इससे पहले हमें अपने मोबाइल में सिंपल एक सिम, कोई भी एक सिम हमें इंसर्ट करना है, चाहे उसमें नेटवर्क हो या ना हो, सिम बस डिटेक्ट करना चाहिए मोबाइल में। हमें कोई भी एक सिम इसमें इंसर्ट कर लेना है। तो ये हमने सिम लगा लिया और सिम लगाने के बाद सिम का जब सिंबल आ जाए तो उसके बाद यहाँ एरो वाले निशान पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे हम एरो वाले निशान पे क्लिक करेंगे यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आएगा और इस पर हम यहाँ पे मैसेज वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे न्यू मैसेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऊपर वन टू वन डाल देंगे, कोई भी कंपनी का नंबर डाल देंगे। और मैसेज में हम टाइप करेंगे, यहाँ पे इसको हम हटा देंगे और यहाँ पे हम टाइप करेंगे W W W dot YouTube dot com. यहाँ पे आपको ध्यान रखना है W W W dot YouTube dot com. और यहाँ पे हमने जो मैसेज टाइप किया है यहाँ पे यूट्यूब के बीच में एक स्पेस आ गया है, इससे ये हमारा गड़बड़ हो गया है। तो हम दोबारा से यहाँ पे यूट्यूब टाइप करते हैं W W W dot YouTube dot com. यहाँ पे हम जैसे ही डॉट लिखते हैं यहाँ पे एक स्पेस ऑटोमेटिक आ जाता है, तो इसलिए इसको हम यहाँ से हटा के यहाँ से फिर से हम डॉट कॉम लिख देते हैं, उसको सेंड कर देते हैं। सेंड करने के बाद इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारा यहाँ पे यूट्यूब ओपन होगा और यूट्यूब ओपन होने के बाद अपने आप यहाँ पे अगर ब्राउज़र ओपन हो जाता है तो क्रोम तो ठीक है, नहीं होता है तो यहाँ पे हम क्लिक करके और सेटिंग में जाके यहाँ से हम वापस को ओपन कर सकते हैं, ये आप लोगों को पता है। यहाँ पे हेल्प एंड हिस्ट्री में क्लिक करेंगे, हिस्ट्री एंड प्राइवेसी में, इसके बाद ये हमारा क्रोम हो गया। और बहुत से लोग हैं जो कि क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे आसानी से इसकी एफ आर पी को बाईपास कर लेंगे, लेकिन मैं आप लोगों को पूरा पूरा प्रोसेस बताऊँगा, कंप्लीट प्रोसेस बताऊँगा जो कि आसानी से आप कर लेंगे। यहाँ पे आपको F R P space bypass type करना है और सबसे ऊपर वाले पे आपको क्लिक कर देना है, कोई दिक्कत नहीं, सबसे ऊपर वाले पे आप क्लिक कर देंगे और थोड़ा सा वेट करेंगे तो यहाँ पे एक पेज खुल के आएगा। और यहाँ पे हम आपको दिखा देंगे कि यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन हम इसमें इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं और एप्लीकेशन अगर इंस्टॉल हो जाए तो बहुत आसानी से हम इसको बाईपास कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन हम इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम गूगल अकाउंट मैनेजर सिक्स वाला करते हैं डाउनलोड और ये डाउनलोड करके हम देखते हैं कि ये इंस्टॉल होता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम एक दो एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल करके देखेंगे कि ये इंस्टॉल हो जाता है कि नहीं। अगर इंस्टॉल हो जाता है तो बहुत आसानी से हम इसको बाईपास कर लेंगे और अगर इंस्टॉल नहीं होता है तो हम इसको बाईपास नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे हम इसको टिक कर देंगे और टिक करने के बाद ये सेकंड जब ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद यहाँ पे हम इसको ओके कर देंगे। अगर इंस्टॉल होना होगा तो यहाँ से ये इंस्टॉल हो जाएगा। आप लोग आप लोग देख सकते हैं, बैक करेंगे, इसका इंस्टॉल करेंगे, ये इंस्टॉल नहीं हुआ। दोबारा से प्रयास करते हैं, ये हमारा इंस्टॉल नहीं हुआ। तो यहाँ पे हम चाहे जो भी एप्लीकेशन यहाँ से हम डाउनलोड करेंगे, कोई भी एप्लीकेशन हमारा यहाँ पे इंस्टॉल नहीं होगा। और अगर एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होगा तो हम बिना एप्लीकेशन इंस्टॉल किए इस तरह से हम इसको बाईपास नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे एक एप्लीकेशन, एक दो एप्लीकेशन और हम डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारा कुछ काम बनता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम टेक्नो केयर कर लेते हैं, जो कि टेक्नो केयर भी अगर हमारा इंस्टॉल हो जाता है तब भी हम आसानी से कर लेते हैं। तो टेक्नो केयर के हम डाउनलोड होने का वेट करेंगे और डाउनलोड होने के बाद इसको इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे। हालांकि ये होगा नहीं हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट, क्योंकि <clears throat> अगर इसमें एप्लीकेशन इंस्टॉल होना होता है तो कोई भी एप्लीकेशन इसमें आ, मतलब हर एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल होता है। तो इसमें अगर एक एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हुआ तो इसका मतलब यहाँ पे इसमें कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होगा। ये हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है, कोई भी एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल नहीं होगा। और अगर एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होगा तो इस तरह से हम इसको बाईपास नहीं कर पाएंगे। ये हो गया हमारा टेक्नो केयर। इसके बाद हम एपेक्स लॉन्चर या कोई भी एक लॉन्चर जो कि नॉर्मल होता है, लगभग लगभग सारे सेटों में ये आसानी से इंस्टॉल हो जाता है, हम उसको भी डाउनलोड करके देख लेते हैं। और उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करके देखते हैं कि वो हमारा इंस्टॉल होता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि कौन सा यहाँ पे है जो कि हम यहाँ पे डाउनलोड करके देखेंगे इंस्टॉल करने के लिए। तो यहाँ पे <clears throat> लॉन्चर हमारे पास एक है, ये हम इसको क्लिक करके देखते हैं और डाउनलोड होने के बाद ये नोवा लॉन्चर है और डाउनलोड होने के बाद इसको हम इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि ये हमारा इंस्टॉल होता है कि नहीं। और अगर ये इंस्टॉल हो जाता है तो अच्छी बात है, हम डायरेक्ट मेन पेज पे चले जाएंगे और वहाँ से कुछ भी करके हम बाईपास कर लेंगे, लेकिन ये भी इंस्टॉल नहीं होगा। ये सारे मेथड यहाँ पे काम करने वाले नहीं है क्योंकि ये 12.5 पे वर्क कर रहा है और ट्वेल्व, 12.5 पे कोई भी एप्लीकेशन वर्क नहीं करता है। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट सेटिंग ओपन करके देखते हैं। सेटिंग ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे कुछ सेटिंग्स करनी होंगी, जैसे कि यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में जाएंगे और उसके बाद एसेसिबिलिटी में जाएंगे और यहाँ पे एसेसिबिलिटी मेन्यू को हम ऑन कर देंगे। इसको हमें ऑन करना है और ध्यान रहे इसको आपको ऑन करना है। और यहाँ इसको भी हम शॉर्टकट को भी यहाँ पे हम ऑन कर लेते हैं। दोबारा से बैक जाके इसको भी हम ऑन कर लेते हैं और इसको भी चेक कर लेते हैं, ये भी हमारा ऑन है। नीचे एक सिंबल बन गया है, आप लोग देख सकते हैं ये सिंबल बन गया, मतलब हमारा ये एसेसिबिलिटी मेनू ऑन हो गया है। अब इसके बाद हमें गूगल पे जाना है और गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे हमें राइट कॉर्नर पे हमें यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क दिख रहा है, इस पे हम क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करके यहाँ पे हम डी टाइप करेंगे और डी टाइप करने के बाद यहाँ पे डी टाइप करने के बाद यहाँ पे हमारे पास कुछ ऑप्शंस आएंगे, आपको हम दिखाते हैं। और उन ऑप्शंस से के ज़रिए हम यहाँ पे हमारा वाईफाई डिस्कनेक्ट हो गया है इसलिए नहीं आ रहा है, तो वाईफाई को हम यहाँ पे दोबारा से कनेक्ट कर लेते हैं। और वाईफाई कनेक्ट करने के बाद फिर आपको दिखाते हैं किस तरह से यहाँ पे हमारा होने वाला है। तो यहाँ पे हम वाईफाई हम कनेक्ट कर चुके हैं और यहाँ से हम फिर से बैक जाते हैं और बैक जाने के बाद ये हमारा पूरा बैक आ गया है। तो यहाँ पे हम फिर से वही करेंगे, सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे हम फिर से गूगल पे जाएंगे और गूगल पे जाने पे क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो ऑप्शन आएंगे यहाँ पे हमें डी टाइप करना है। डी टाइप करते ही यहाँ पे आपको सबसे ऊपर delete and delete disable and इस तरह से आएगा। यहाँ पे tap to go to application पे क्लिक करना है। इस तरह से हमारे सारे ऐप इन्फो खुल जाएंगे। तो यहाँ पे हमें शो सिस्टम करना है। मोर पे जाके हमें यहाँ पे शो सिस्टम, सारे सिस्टम के जो जितने भी एप्लीकेशन है सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमें एंड्रॉयड ऑटो जो दिख रहा है एप्लीकेशन, हमें इस पे क्लिक करना है। एंड्रॉयड सेटअप वाले पे हमें क्लिक नहीं करना है। एंड्रॉयड सेटअप वाले पे हम क्लिक करेंगे तो उससे हमारा कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो यहाँ पे हम इसको आपको दिखा देते हैं, ये एंड्रॉयड सेटअप वाले पे क्लिक करेंगे तो ये फोर्स स्टॉप भी कर देंगे तब भी ये डिसेबल नहीं होगा और इसकी हमें डिसेबल करने की ज़रूरत भी नहीं है। तो एंड्रॉयड ऑटो वाले पे क्लिक करेंगे, फोर्स स्टॉप करेंगे और इसको यहाँ पे हम कर देंगे डिसेबल। डिसेबल करने के बाद यहाँ पे दोबारा से अगर आए तो आप फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, ना आए तो कोई बात नहीं है। इसके बाद फिर हम इसको स्लाइड करके ऊपर जाएंगे और स्लाइड करते जाएंगे, स्लाइड करते जाएंगे। यहाँ पे हमें गूगल प्ले सर्विस हमें सर्च करना है। यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस हमें ढूंढना है और यहाँ पे हम गूगल प्ले सर्विस ढूंढ के इसके बाद उसको भी हम डिसेबल हमें करना है, डिएक्टिवेट करना है। और यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस आ गया। पहले इसको हम फोर्स स्टॉप करेंगे और उसके बाद इसको हम कर देंगे डिसेबल। डिसेबल करने के बाद दोबारा से हम इसको फोर्स स्टॉप अगर ऑप्शन आए तो हम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हम फोर्स स्टॉप करने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो कुछ ऑप्शंस आएंगे जो ये सिंबल बना हुआ है, तो हमें इसे अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। हम इस यहाँ इसको पूरा बैक लेके चले जाएंगे, मोबाइल हमारा पूरा बैक कर देंगे। और मोबाइल हमारा जब पूरा हम बैक चला जाएगा तो उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि आपको क्या करना है। यहाँ पे हम फुल बैक आ चुके हैं और ये हमारा नेट कनेक्ट है। उसके बाद यहाँ से हम नेक्स्ट करना स्टार्ट करेंगे फिर से यहाँ पे, और नेक्स्ट करना स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे ये हमारा वाईफाई कनेक्ट है। यहाँ पे हम नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो हमारा मिस हो गया था, इसलिए हमने सेम मॉडल का किसी और वीडियो से थोड़ा सा लास्ट का यही लिया है। ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, कोई दिक्कत नहीं है। बैटरी लो होने की वजह से मोबाइल हमारी बंद हो गई थी और पाँच परसेंट से कम इसका चार्ज हो गया था, तो इसलिए ये मोबाइल हमारा मतलब कैमरा इसका नहीं चल रहा था। हमें इस पर क्लिक करना है और जैसे ही एक्सेसिबिलिटी पे हम क्लिक करेंगे यहाँ सेटिंग आ जाएगी। सेटिंग वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ गूगल असिस्टेंट पे क्लिक करेंगे और सेटिंग पे क्लिक करेंगे। जब सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा रुक आना चाहिए एक ऑप्शन, ये गूगल प्ले सर्विस वाला। इसको हम कर देंगे इनेबल और क्लियर डाटा मार देंगे। यहाँ पे इसको हमें इनेबल करना है और क्लियर डाटा इसका कर देना है। और उसके बाद हमें यहाँ पे बैक जाना है और यहाँ पे बैक जाने के बाद यहाँ मोर पे यहाँ एक्सेप्ट कर देंगे, यहाँ पे ओके कर देंगे। और ओके करने के बाद थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करेंगे इसके रेडी होने का। और बस ये आपका आखिरी स्टेप है, मोबाइल आपका बाईपास हो चुका है। यहाँ से हम स्किप कर देंगे। हंड्रेड परसेंट मोबाइल आपका ये एफ आर पी लॉक हट चुका है। और आप लोग बस थोड़ा सा यहाँ दो, दो से पाँच सेकंड आप वेट करेंगे, ये मोबाइल आपका एफ आर पी लॉक आपकी बाईपास हो जाएगी। और यहाँ पे हम स्किप कर देंगे, यहाँ पे भी हम स्किप कर देंगे और यहाँ पे हम करेंगे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक और यहाँ पे हम एग्री कर देंगे। एग्री करने के बाद इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे सीधा हम इस पर क्लिक कर देंगे। बस कुछ सेकंड वेट करने के बाद मोबाइल हमारा प्रॉपर ऑन हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे हम हमें करना क्या है, हमारा अपना वाईफाई डिस्कनेक्ट करके एक बार मोबाइल को हम अंदर सेटिंग से जाके हम रीसेट कर लेंगे और रीसेट करने के बाद मोबाइल को फिर से एफ आर पी इसमें नहीं मांगेगा और रीसेट करके मोबाइल को हम दोबारा सेटअप करके कस्टमर को दे देंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो आप लोगों के पास पहुंचता रहे और आप लोग ऐसे वीडियो हमेशा देखते रहें।